बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं Anashrah's baking and vlogs. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। जैसा कि आप सब जानते हैं, आज है फादर डे और फादर डे पे मैंने ये एक Smash Cake बनाया है जो कि बहुत खूबसूरत लग रहा है। इस केक को कैसे बनाते हैं ये आज मैं आप सब लोगों को सिखाऊंगी। इसके लिए मैंने ले लिया है cooking chocolate. Cooking chocolate weather की वजह से बहुत सॉफ्ट हो रहा था तो ये बहुत इजी इजीली कट हो रहा था। आ, इसके बाद मैंने इसको डबल बॉयलर पर मेल्ट कर लिया था। आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं। डबल बॉयलर पर सिर्फ पानी जो है वो एक बर्तन में आपने डालना है और एक बर्तन में सिर्फ कुकिंग चॉकलेट डालनी है और इसको पानी के ऊपर रख देना है तो ये खुद ही मेल्ट हो जाएगी। उसके अंदर आप लोगों ने कोई भी चीज़ ऐड नहीं करनी। ये मैंने डबल बॉयलर पर मेल्ट कर ली है। देखें कितनी अच्छी मेल्ट हुई है। अच्छा, मेल्ट होने के बाद ये मैंने पिनाटा मोल्ड ले लिया है। इसके अंदर मैंने कुकिंग चॉकलेट डाल दी है। इसको अच्छे तरीके से जो है वो आप इसमें फैला दें। मैंने चॉकलेट ली थी 250 ग्राम। अच्छे तरीके से आप इसको फैला लें। इसकी जो एजेस है ना, इस पे साइड से अच्छे तरीके से आप इसको चॉकलेट लगा दीजिएगा। अच्छा, इस पे हम लोग करेंगे दो कोट। इस पे मैंने दो कोट किए थे। आ, पहला कोट मैंने इस तरह से किया था कि मैंने कुकिंग चॉकलेट इसमें डाली और जो एक्स्ट्रा थी वो मैंने इस पर उल्टा करके वापस डाल दी। बिल्कुल इसको टैप करके जो है वो कुकिंग चॉकलेट नहीं निकालनी, बस इसको उल्टा करें, जितनी निकल सकती है वो ख़ुद ब खुद निकल जाएगी। और इसको फिर मैंने रख दिया था फ्रिज में पंद्रह मिनट के लिए। फिर मैंने दोबारा इस पर कुकिंग चॉकलेट डाली थी और उसके बाद दोबारा मैंने इसको पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था। फ्रीज़र में नहीं रखना, फ्रिज में रखना है। और जो कुकिंग चॉकलेट बच गई थी इसके मैंने ये छोटे छोटे से चॉकलेट बार्स बना लिए थे। इनमें भी बस कुछ भी नहीं करना, सिर्फ थोड़ी सी चॉकलेट लेनी है और इस मोल्ड में जो है वो चॉकलेट थोड़ी सी स्प्रेड कर देनी है। उसके बाद जो है इसको आप 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखें और ये आसानी से चॉकलेट बार जो हैं वो तैयार हो जाते हैं, आसानी से निकल जाते हैं।
अच्छा, अब मैंने मोल्ड से जो है वो Chocolate Heart जो था वो मैंने निकाल लिया था। उसके बाद जो है ये मैंने ब्राउनीज़ पहले से ही बना के रख दी थी। उसके बाद मैंने इसकी डेकोरेशन करनी थी। इस तरह से मैंने Chocolate Heart जो है वो सेंटर में रखा और साइड से जो है वो मैंने ब्राउनीज़ रखी और उसके बाद जो मैंने छोटे छोटे चॉकलेट बार्स बनाए थे वो मैंने साइड पे और जगह जगह पे मैंने रख दिए थे ताकि इसकी लुक जो है वो बहुत अच्छी लगे। और इसके ऊपर जो है वो फिर मैं हैप्पी Father's Day लिख दूँगी। आप चाहें तो कुछ भी लिख सकते हैं, किसी का बर्थडे है तो आप हैप्पी बर्थडे भी लिख सकते हैं या अपनी पसंद का कोई भी डिज़ाइन भी बना सकते हैं। आज Father's Day था तो आ, मेरा ये ऑर्डर भी था तो इसलिए मैंने इस पे हैप्पी Father's Day लिखा है जो कि बहुत खूबसूरत लग रहा है। और इस तरह से आप कोई भी अच्छी सी डेकोरेशन भी कर सकते हैं या कोई और चीज़ भी जो आपको पसंद हो वो भी लगा सकते हैं। इसके अंदर मैंने कुछ नहीं रखा क्योंकि जिनका ऑर्डर था उन्होंने एक सरप्राइज़ गिफ्ट रखना था। और आप चाहें तो इसके अंदर एक छोटा सा केक भी रख सकते हैं या ब्राउनीज़ भी या कोई और गिफ्ट जो आपको पसंद हो वो भी रख सकते हैं। तो उम्मीद है ये मेरा एक Smash Cake आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। कल इंशाल्लाह किसी और vlog में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।